हेलो दोस्तों वेल्कम टूउ हिंडेस्टोरीज यह कहानी है एक हाथी और एक सियार हलता भूक सी इदर भटक रहा था जंगल में घूमते गुमते सियार एक जिगे पर आया जहां उसने हाथी को देखा ये सियाथी को देखते ही जैर के मुझ पर तुमसे ज्यादा बड़ा और समझदार जानवर नहीं है क्या आप इस जंगल के राजा बनना पसंद करोगे सीयार की यह बात हाती को अच्छी लगी हाती ने सीयार को जंगल का राजा बनने के लिए हां बोल दिया हाथी के हां बोलने पर ने बोला आप मेरे साथ चलो बनने की खुशी में हाथी तालाब में उतर गया तालाब में उतरते ही हाथी धसने लगा हाथी सियार से बोला कि ये तुम मुझे कैसे तालाब में ले आए मैं इसमें धसता ही जा रहा हूं सियार ये सुनकर जोर जोर से हसने लगा सियार बोला कि मैं तुम्हें अपना सिकार बनाना चाहता था इसलिए मैं तुम्ही इस तालाब में लाया ये सुनकर हाती मायूस होकर रोने लगा हाती ने तालाब से बाहर निकलने का बहुत प्रयास किया लेकिन बाहर नहीं निकल पाया धीरे धीरे हाती दलदल में धसने लगा हाती को दलदल में फसा देख सियार हाती के साथ साथ सियार भी दलदल में फसकर मर गया इस कहानी से हमें ये स्लीक मिलती है कि जो दूसरों के लिए गड़क होता है वो सोयम भी उस गड़े में गिरता है वीडियों अच्छे लगे हो तो लाइक सियर और सब्सक्राइब खैंच पर वाचिंग माई वीडियों